नमस्कार मैं डॉक्टर श्रीकांद वेदी साहक अच्छार्य गलगोटी आज बिश्वेज जाल अतर प्रदीश आप सभी शिक्षार्तियों का राष्टिय मुक्त विद्याले शिंक्षा सस्थान के स्टूडियो से आप सभी कमया हर्दिक स्वागत करता हूं अब निदन करता हैं आज की बाडगतलमका जो प्रकरण है सूक्षम नियोजन में समद्याय की भूमिका इस पर हम आप पर चर्चा करेचे कि सूक्षम नियोजन में समद्याय की क्या भूमिका है समधाय की important role क्या है समधाय का सूष्मिन योजन में सबसे पहले हमें इसका अर्थ समझना आवश्यक है सूष्मिन योजन हम कहते किसे हैं सूष्मिन योजन उसका क्या अर्थ है सूष्मिन योजन का सूक्ष्म नयोजन, परिवारवार और बालवार योजना तियार करना है जिसके दुवारा प्रतियक बच्चा नेमित बिद्या ले जाता है तथा अपनी सिक्षा को उप्यक्त जगह पर जारी रखकर कम से कम आठ वर्ष की सिक्षा पूर्ण करता है कि परिवारवार और बालवार, योजना तियार करना है कि योजना किया है, कैसे उसको सिक्षा देना है कैसे प्रतियक बच्चा बिद्या ले जा सके कैसे वो सिक्षा ले सके, कैसे वो आठ वर्ष की सिक्षा पूर्ण कर सके इस सब की planning करना इस सब का कारीक़ा आपे कर द्राफ्ट त्यारब करना उसको हम Sushmaneogen कहते हैं Sushmaneogen एब हम समधाय Sushmaneogen और समधाय का आपस में क्या संबंद है, क्या आवश्रक्टा ए उसके लिए हमें आवश्रक्टा है कि पहले हम कुछ उसके इतिहास पर जाये प्रारम्मिक शिक्षा का सार्भ भाहमिक्रण सबसे महत्पून राष्ठी लक्ष है। आज भी एक विकास का लक्ष है। सरकार कितनी भी योजना चलाए। अब सिक्षक्षक कितना भी प्रयास करें। जब तक समधाय का सहयोग नहीं मिलेगा। समधाय की उसमें इन्वॉल्मेंट नहीं होगी। हम उसकी उपस्ति की बात करें, क्या सीखने की स्तर की बात करें, उपलब्दी की बात करें, उसका डवलप्मेंट की बात करें, वो बिना समधाय की सहयोग की पॉसिबल नहीं है। हम समधाय की भागीदारी जरूर चाहिए हमसे। इसलिए जितने भी सैक्षय कारी किरम आई या जो एज़िक्षयण पॉलिसी आया, उसमें समधाय की महत पूर्ण इस्थान दिया गया समधाय की सहयोग से ही सिक्षा का हम विकास करें। सिक्षा को जन जन तक हम पहुचाएं, हर विच्चे तक सिक्षा की हम पहुच बनाएं, उनी की सहायता से हम प्लानिंग करें, उनी की सहायता से हम उसको नियोजन करें तथा उनको कारियन्वन करें, जिसने समधा है कि बहुत बड़ी आवशक्ता है, बहुत बड़ा रोल है सि उपस्ति, प्रतिधारन चमता, चात्रों की उपलब्धी, इस्थान की अनुसार सोर्ण बिन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन्विन् या भागॉलिक परस्ति बिविन तरीके की हर्डल्स हैं उनके नामांकन की परस्तियां भिन होएंगी उपस्ति भी उसी प्रवावित करेगी प्रतिधारान चमता उनके रेटेंशन बच्चे रूके उसको भिन होगा चात्रों के उपलब्दी क्या है कैसा वो सीख रहे हैं बच्चे की तो वो अच्छा सीख रहा है अब जहां उसके परिवार के में कोई पढ़ा लिखा नहीं है शिक्षित नहीं है वो उसको कोई सहयता नहीं कर पा रहे है या वो कहीं कामकार है कहीं का बच्चे को अपने वेवसाय में उसको साथ में लगा रहा है तो उसकी उपल विस दिन कि आवशकता हैं उसके पूर्ठी के लिए उनको यूज़ कर रहा है और जो इस्थाणिय सामाजक आर्थिक इस्तियां मूल और द्रishटिकोन को बहुत प्रभावित करते हैं। जो दरश्टिकोंड है, नामांकन को भी प्रभवित करेगा, बच्चों की उपस्तिती को प्रभवित कर देगा, उसका है नहीं सिक्षा के प्रति उसका पॉजिटिव एटिटूड नहीं है, वो नहीं पढ़ाना चाहता, उसको कि देली की हम जो आवश्कता हैं, उनको फुल् समस्याओं, एबम समस्याओं की प्रिकार सूष्म नियोजन सहवागी तक्निकों का प्रियोकर समधाय द्वारा त्यार किया जाना चाहिए, अब जब बिन बिन समस्याओं हैं, अब शिक्षक को या जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उन्हें समझने में काफी समय लगेगा, कैसी समस्याओं हैं, जिसके बज़े से बच्चे को स्कूल नहीं वेज रहे हैं, या नामांकन नहीं करा रहे हैं, या बच्चे को जो स्टैगनिशन की प्रॉलम है, या बेस्टिक प्रॉलम है, वो क्यों आ रहा है, वो हम उस समाज के लोगों से हम बात करें, उन्हें समस्याओं क्या हैं समस्याओं का प्रकार क्या है तो सूष्म नियोजन जो करना चाहिए प्लानिंग माइक्र प्लानिंग करना चाहिए तो वो हमें लोकल के लोगों को involve करके जो local परवेश में लोग रह रहे हैं हमा समाज में लोग रह रहे हैं समुदाय में लोग रहे हैं उनको हमें अपनी जो planning में, micro planning में हम उने शामिल करना चाहिए जिससे उनकी सहायता से हम कुछ प्लान कर सकें उनकी समस्याओं का निदान करने के लिए हम उनकी लिए कुछ अच्छा उपयोगी कारिकरम चला सकें उनको सिक्षा कैसे बेहतर पहुँच सकती है उसके नुसार हम उसको उनकी बेहतरी के लिए हम कुछ काम कर सकें समुदाय के लोग उसमें involved होएंगे उसमें शामिल होएंगे तो हम अच्छी तरह से हम उनको समझा सकते हैं अच्छी तरह से हम कुछ प्रदान कर सकते हैं जो policies जें अच्छे से हम उनका नियमन कर सकते हैं इसमें एक टेक्निक है पार्टिसिपिर लर्नी एंड एक्षन लोगों को participate करें जो learning है लोगों को involve करे हैं PLA इस्थानी लोगों को जीवन के अपने ग्यान का आकलन बिशलेशन, जीवन का ग्यान, बढ़ाने, बाधाओं की पहचान, समाधान लक्ष को प्राप्त करने के लिए कारिय निगरानी तथा मूल्यांकन में सक्षम बनाता है पेले जो एक technique है वो इस्थानी लोगों को, community के लोगों को, समधाय के लोगों को जीवन को अपने ग्यान का आकलन करना पता है कि जैसे वो उसमें involved होएंगे, participate करेंगे, उसमें involved होएंगे, उसमें शामिल होएंगे तो अपने ग्यान का आकलन करना कि जीवन में हमें कैसे आगे बढ़ना है जीवन में हमें क्या आवशकताई है हमारी समस्याई क्या है हमारी बादाई क्या है उसको पहचानना उनका समाधान करना हम उसको समाधान कैसे कर सकते हैं तो समधाय के लोगों के साथ मिलके उन समस्याओं का हम समाधान कर सकते हैं। उनको हम involve करें। उनकी समस्याओं में विविन परिवेश के लोगों के विविन जोगरिफिकल कंडिशन के according समस्याओं में विन होएंगी। उनके समाधान, उनकी according, उनसे मिलकर, उनसे बात करके, बारतालाब करके, उन समस्याओं को हम समाधान कर सकते हैं। लक्ष को प्राप्त करने के लिए उनकी जो समस्याएं है या उनकी जो हमें सिक्षा का बढ़ावा देना है उनकी निगरानी में भी उनकी involvement करना चाहिए जो हमारा उद्देश है उनमें भी हम involve करें हमारे उद्देश कैसे सिक्षा को बढ़ाना है उनकी कैसे उरको निगरानी करना है monitoring कैसे करना है policies का उसमें भी इस्थानी लोगों को हम शामिल करें मूल्यांकन की जो हमने जो policy बनाया है उनको involved किया है उसको कैसे मूल्यांकन करना है उसमें भी हमें local समधाय के लोगों को हमें उसमें शामिल करना चाहिए इस्थानी लोगों को हम शामिल करेंगे तो हम हमारी पॉलिसी अच्छे से हम उसको समाज तक पहुंचा सकते हैं सूख्ष्प नियोजन एम समुदाय की आवशक्ता सेक्षन के विकास के लिए सीर्स से एक ही उपाय जिलों तालोक निवासियों को सभी समस्याओं को समोधित नहीं कर सकते अब सेक्षन हमें एजुकेशन का विकास करना है अब सीर्स से वेटा जो टॉप पॉजिशन पे है वही एक पॉलिसी बना दे कि ये इस पॉलिसी है इसके दौरा हमें शिक्षा का विकास करना है लोगों तो पहँचाना है वो पॉसिबल नहीं है हर तरह की समस्याओं को उसमे हम आकलन नहीं कर सकते तो उसके लिए जो भी समस्याओं है वो लोकल व्यक्ति को हम इसमें इंवाल्व करेंगे उससे हम बात करेंगे आपकी क्या समस्या है किस छेतर की समस्याओं है जो बहुत एक परवेश है जो उनके उपलब संसाधन है उनकी अनुसार उनकी समस्याओं को हम साथ में मिलाएं, उनके साथ बैठें, उनकी समस्याओं को समझें, उनकी समस्याओं को समझकर, उनके समस्याओं के अनरूप, उनके साथ मिलकर उसका समाधान खोजना चाहिए, कि उसका क्या बेहतर समाधान हो सकता है, हम इस थानी लोगों साथ मिलेंगे, उनसे बात करे उनके समस्याओं के बारे में बात करेंगे, उनके समस्याओं को समझेंगे, तो हम अच्छे से पॉलिसी, जो भी पॉलिसी बनाना है, उसको अच्छे से पहुचा भी सकते हैं, उसको लावानवित कर सकते हैं, उसके रिजल्ट, उसके निशकर्ष, उसके जो परिणाम अच्छ इस्थानी लोग क्या आंकलन कर सकते हैं, बिशलेशन क्या कर सकते हैं, शिक्षा के संदर्म में इस्थानी लोग बरतमान नामांकन, क्या नामांकन हैं, उसके बारे बिशलेशन कर सकते हैं, आपको साहता दे सकते हैं, बिशलेशन कर सकते हैं, उनके उपस्ति, बच्चों के उ उपलबदी, बुन्यादी ढाचे का आकलन, कि हमें कितनी स्कूल चाहिए है, कितनी क्या लोकलिटी है, क्या आवशक्त आए है, फिजिकल, जो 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 जोग्रफिकल कंडिशन्स है, उनकी बिशलेशन, समस्याओं की पहचान, उन्हों स्थानी समाधान पर सौजहाओ दे सकते हैं, कि जो इसके संदर्म में सिक्षा के परचापसार के संबंद में, नामांकन, कि बच्चे क्या नामांकन करना है, उनका एनौल्मेंट करना है, तो किस तरह की समस्या हैं या बहां की जो समस्या हैं क्या मुख के समस्या हैं वो आपको इस्थानी के लोग अच्छे से बेहतरी से आपको साहता कर सकते हैं शक्षक होने के नाते आप उनसे बात करें, उनसे समझें कि आप बच्चे के नामांकन क्यों नहीं करा रहा है, क्यों उपसटी कम क्यों है, उसके उपलब्दी कम क्यों है, या जो स्कूल के क्या बशक्ता ही है, तो लोकल की लोग हैं जो बहां के परिवेश में रह रहे हैं, वो अच्छे से आपको उसमें सायता दे सकते हैं। इस्थानी लोग जो निम्न समस्याएं हैं, आगे जो समस्याएं, जो कौन-कौन से समस्याएं जिनका आकलन कर सकते हैं, बिशलिशन कर सकते हैं, वो उन समस्याओं में मुख जैसे ही है, 6-14 वर्ष के लड़के लड़कियां कितनी हैं, बच्चे कितनी हैं, वो इस्थानी लोग बढ़ा सकते हैं। जो राइट टू एजूकिशन आया है, उसमें का 6-14 वर्ष के शिक्षा सभी को सुलब होना चाहिए, सभी तक पहुँच में होना चाहिए, तो कितनी बच्चे हैं, आपको यह पता तो होना चाहिए, तो वो इस्थानी लोग उसमें आपका साहता कर सकते हैं, कि आकलन करके दे सकते हैं, कि हमारे एरिया में, हमारे छेत्र में 6-14 वर्ष के इतनी लड़कें हैं, इतनी लड़कियां हैं, हम उनकी नामांकन के लिए आपके साहिता कर सकते हैं, कितनी नामांकित लड़की लड़कियां हैं और कितनी नामांकन भी ही लड़की लड़कियां हैं, वो उसमें इस्तानी लोग आपके साहता कर सकते हैं, वो household survey कर सकते हैं उनकी साहता से कितनी बच्चोंने नाम एन लुल had school में और कितने बाहर रह गए या बीमार बच्चे या कितने कुपोशित बच्चे हैं वो आपके साहता कर सकते हैं कि समुधाय में रह रहे हैं जो परिवेश में हैं कि बीमार बच्चे कितने हैं या कारी करने बच्चे जो किसी ना किसी कारी में जुटे हुए हैं चाहे कोई परिशती रहा हो परिवार की आर्थिक सामाज इसती रहा हो तो कारी करने वाले बच्चे कितने लोकल बेवसाहे में उनको लगा रखा है उनकी संख्या आपको उनके बारे में जानकरी आपको समधाही से मिल सकता है या 0-6 वर्ष के लड़की लड़कियां आर्टिकल 45 में आया है कि 0-6 वर्ष के जितने बच्चे हैं उनकी शिक्षा की वेवस्था करने का सरकार का संशोधन आया था अब उसमें कितने बच्चे यह 0-6 वर्च के वो आपके इस थानिये लोग, समधाय के लोग आपको अच्छे से आपको बता सकते हैं कितनी लड़की लड़कियां उस समधाय में, उस सोसाइटी में, उस परवीश में, उस आयुवर्ग में रहने वाज़ कितने हैं कोपोशित लड़की लड़कियां कि समधाय की साहता से आप अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, लड़की लड़के को उपस्तिती है मौसमी परिवरतन, उसकी उपस्तिती बच्चों की क्यों उपस्तिती कम है, मौसमी परिवरतन, कि उपस्तिती मौसमी परिवरतन क् वो समधाय के लोग आपको अच्छे से उसमें साहता कर सकते हैं, उसका आकलन कर सकते हैं, जैसे मौसमी परिवरतन के बारे में हम बात कर सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा, कुछ समय में, जैसे मार्च के बाद में, या आपको जो फसनों की कटाई होती है, फसने पकती हैं, या कुछ एक शादी है विभा है फंक्षन है उसमें देख उस टाइम पर कख्षा में वबस ये कम हो जाते है तो बो लोग बदा सकते हैं कि ये इसके ये कारण है कि फसनों की कटाई है या घर के काम जो है उनमें इसमें मौसम है इसलिए इसमें इन्वाल्व किया हुआ है या जो एक बिभा है या समारों है इसलिए इसलिए यहां पर बच्चों को लगा रखा है या बच्चों बहां फंक्षन में शामिल हो रहे हैं इसलिए उबस्ती में कमी आई है तो वो सब आपको उस तरह की जानकारी समुदाय की द्वारा मिल सकती है या कख्षा चार के बाद तीन के बाद drop out लड़की लड़किया, drop out कि जो 3 तक पढ़ा या 4 तक पढ़ा कि drop out है, पढ़ाई छोड़ दिया, तो क्यों छोड़ दिया, क्या कारण है, कितने बच्चे हैं, वो समधाय से आपको अच्छे से जानकारी मिल सकती है, लड़की लड़कियों के सीखने का इस्तर समधाय के लोग उसमें आपको बहुत अच्छी से साहता कर सकते हैं समधाय के लोग आपको बेहतर तरीके से उनके सीखने के इस्तर level of learning अच्छी से उसमें आपको साहता कर सकता है नमांकित रहित अनुपस्ति चात्राओं और चात चात्राओं के सीखने के नियुन्तम इस्तर की उपलब्धी की कारण बिन इस्तानों के साथ, बिन इस्तानों के साथ, बिन इस्तानों के साथ, बिन इस्तानों के साथ, बिन इस्तानों हो सकते हैं, जिन इस्तानी लोगादारा पहचाना चाहिए, जो उनके सीखने की इस्तर हैं, या नामांकत रहेते है different different उसके reasons हो सकते हैं यासे आर्थकश्थ्रिक्स्तिती से कमजोर कामगारी व्च्छे आर्थकश्थ्रिक्स्तिती कमजोर है तो बहा उसमें लगे हुए है इसलिए वो नामांकर नहीं करा रहे है अनॉपस्तित हैं विद्ध्याला नामांकर किया उनके जो लाब हैं, सरकार दे रहा है, वो नहीं ले पा रहे हैं, या वो नहीं सीख पा रहे हैं, जो नियुनतम लेविल आफ लर्निंग है, उसको अचिब नहीं कर पा रहा है, तो आरतिक इस्तिती से कमजूर है, तो परिवार की लोगों ने उसको अपने काम में लगा रहा ह प्लानिंग कर सकते है, या सिख्षक क्या बेभार में चेंज लाना आए तो समधाय के लोग आपको बताएगा, आपको पता नहीं चलता कि उसके आपका डर उसके अंदर है, जिसके बज़े से बच्चा नहीं आ रहा है, अनपस्तित है, या नामांका नहीं किरा रहा है, या नहीं सीख रहा है, नहीं समझ रहा है, शिक्षक के नपस्तित है, कई समधाय की लोग उसमें कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस विद्धयाले में शिक्षक नहीं आ रहा है, अनपसित रहता है, बारवार फ्रिक्वेंटली स्कूल बंद रहता है, वो समधाय की लोग उसमें आपकी साहता कर सकते हैं, शिक्षन के उबाऊ तरीके, सही से आप नहीं प सकते हैं कोपोशित कमजोर बच्चे उसके जानकारी समधाय की लोग दे सकते हैं उसमें या उसके बारे में क्या करना चाहिए समधाय के साथ मिलकर उनकी लिए आप जो बहतर कर सकते हैं वो आप प्लानिंग कर सकते हैं नियूजन कर सकते हैं कमजोर पाठिचरिया निर्माड ठीक नहीं है, लेंदी है, या उसके बच्चे के जो मनुविज्ञान के अनुसार नहीं है, लोजिकल नहीं है, साइकलोजिकल नहीं है, तो वो आप समधाय के लोगों के साथ मिलकर पार्टिचरिया करनमाण कर सकते हैं, या उसके बारे में आपको जानकारी दे सकते हैं, कि प समधाय के लोग उसमें आपको जो policy makers है बहां से आपको feedback दे सकते हैं लड़कियों की सिक्षा के खिलाब सामाजिक वर्जना है को समाज में है कि लड़कियों को सिक्षा नहीं देना है कि लड़कियों को सिक्षा से बंचित रखना है या उनकी सिक्षा बिशेश द्यान नहीं देना है घर के काम काम में लगाना है तो समधाय के लोग उसमें अच्छे से आपको planning में न्योजन में आपकी साहता कर सकते हैं समधाय द्वारा वेखां के की जाने वाले बाधाओं को हटाने के लिए समधाय कौन-कौन से काम कर सकता है या क्या काम कर सकता है क्या साहता कर सक कैसे उनकी बच्चों इस तरह के बच्चे नामांकन बेहिन बच्चे हैं जो बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं उनकी माता बिताव को जागरू करना शिक्षा के लिए जागरूत करना ताकि वो शिक्षा ग्रहन कर सकें काम करने वाले बच्चों को बैकल्पिक स्कूल की विवस्ता समधाय कर सकता है जैसे आंगनमारी है या शाम को कोई जो ग्राम पंचायत है छेत्र पंचायत है कहीं इस तरह की बैठक कर कोई अनौपचारिक शिक्षा केंद्र खोल सकते हैं जो शिक्षा दे सकते हैं, प्रॉल शिक्षा के इंद्रें, या जो गाउं में कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति है, उनको कहीं ना किसी तरह से उनको बैकल्पी विवस्ता कर सकता है, समधाय के लोग इसमें आपको बहुत साहता कर सकते हैं, शिक्षकों के लिए फ्रीडम, कैसे उसको हटाना है, वो समधाय के लोग आपको साहता कर सकते हैं, अब सिक्षकों को साहता करेगा, अब सिक्षकों के भी अपनी समस्याई होती हैं, समधाय के लोग उनको किसी ना किसी तरह से उनको स्वाहता दे सकते हैं, फ्रीडम दे सकते हैं, कहीं ना कहीं उनको लिवर्ट को motivate कर सकते हैं, समधाय के लोग उसको operate कर सकते हैं, किस तरह से उसको freedom, किस तरह से किस इस तरफ उसको देना चाहिए, समधाय के लोग उसमें आपको बहुत साहता दे सकते हैं, बच्चों के लिए स्वासिवर, बच्चों के लिए health chem, समधाय के साथ मिलकर उसकी स्वासिवर की कर सकते हैं कि अपने गाओं में, स्कूल में, उनके जो कोपोशिद बच्ची हैं, बीमार बच्ची हैं, कैसे उनको साहता करना चाहिए, समधायक के उसको मिलकर कहीं न कहीं उसको उस तरह से बेवस्था कर सकता है, ताकि बच्चे स्वस्त रहें, प्रारमबेक बच्पन केंद फैला सकता है, खेल के माध्यम से शिक्षा देना, समूमे सिखाना, समधाय साहता कर सकता है उसमें, समधाय बाल केंदरित गली अधारित शिक्षण होना चाहिए, वहां समधाय आपकी साहता कर सकता है, सूक्ष्मियोजन क्रियानमन की प्रक्रिया क्या होना चाहिए, योजना में महत्रपुन मुमिका निवाते हैं। परयावरान निर्माण, गत्विदियों जैसे नुक्कन नाटकों और लोग गीतों के माध्यम से समधाय के भागिदारी को बढ़ावा देना। नामांकित हो सकने वाले सभी बच्चों को स्कूल लाना तो जो स्कूल नहीं जा सके उनको अन्य साधन उपलाब्द कराना। निर्माण, छेत्रों में लागो, सभी कमज़ूर योजनाओं को स्कूल परनाली को सुधार में योगदान देना। निम्निस्तर पर सुक्ष मिन्योजन स्थानी लोगोद्वारा किये जाते हैं। गामों की कारी योजनाओं को कलस्टर इस्तरी योजनाओं को तयार करने के लिए संक्लित किया जाता है, कलस्टर इस्तरी योजनाओं को ब्लॉक इस्तरी योजनाओं तयार करने के लिए संक्लित किया जाता है, और ब्लॉक इस्तरी योजनाओं को जिलास्तरी योजनाओं तया स्वास्त करता को मिलाकर एक टीम बनाई जाती है शिक्षा समिती को अपनी समस्यां को व्यक्त करने और कारी उजना को तियार करने के लिए प्रोसाहित किया जाता है धन्यवाद